नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Robert Browning के द्वारा लिखी गई एक पोएम जिसका नाम है Prospice. इस पोएम के दोस्तों हम सबसे पहले समझेंगे की फैक्ट्स को और इसके बाद दोस्तों हम इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को समझेंगे। दोस्तों ये Prospice जो है ये एक लेटिन शब्द है, इसकी प्रोनाउंसिएशन क्या होती है जब मैं आपको की फैक्ट्स को दोस्तों समझाऊंगा वहीं पर मैं आपको इसको बता दूंगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो को। सबसे पहले डिस्कस करेंगे दोस्तों हम इसके की फैक्ट्स को। Prospice is a poem by Robert Browning. देखिए इस पोएम को किसने लिखा है, Robert Browning ने लिखा है। इसका दूसरा जो की फैक्ट है दोस्तों वो है Prospice the title comes from Latin and means to look forward. देखिए यहाँ पर जो समझने वाली चीज है, यदि आपका एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से आता है जैसे कि Prospice जो है ये टाइटल किस लैंग्वेज से लिया गया है, तो आपको बताना है दोस्तों लैटिन लैंग्वेज से ये लिया गया है। यदि हम दोस्तों इसकी लैटिन प्रोनाउंसिएशन की बात करें, Prospice की लैटिन प्रोनाउंसिएशन की बात करें तो ये प्रोस्पीके इसकी प्रोनाउंसिएशन निकल के आती है। ये मैंने दोस्तों गूगल पे चेक की थी कि इसकी प्रोनाउंसिएशन लैटिन में क्या निकल के आती है, तो प्रोस्पीके इसकी प्रोनाउंसिएशन आती है, जिसका मतलब है दोस्तों लैटिन में to look forward. I hope यहां तक दोस्तों चीजें आपको समझ में आई हैं। बढ़ते हैं आगे। This poem was composed soon after the death of the poet's wife Elizabeth Barrett Browning in 1861। देखिए दोस्तों जो Robert Browning है उनकी वाइफ का नाम यहां पर आपको पता चल गया होगा, एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग इनकी वाइफ का नाम है, जिनकी डेथ हो गई थी दोस्तों कब, 1861 में। इनकी डेथ के कुछ समय बाद ही, मतलब तुरंत नहीं कुछ समय बाद ही इन्होंने Robert Browning ने इस पोएम Prospice को दोस्तों लिखा था। ठीक है, तो ये जो पोएम लिखी गई है किसकी डेथ के बाद लिखी गई है, Robert Browning की वाइफ की डेथ के बाद ये पोएम लिखी गई है। Prospice means to look forward. देखिए मैंने आपको बताया है था कि Prospice का जो मतलब है वो क्या है, टू लुक फॉरवर्ड है। इसका मतलब दोस्तों क्या है इस पोएम के अंदर, इसका मतलब है कि Robert Browning की वाइफ की डेथ के बाद पोएट जो है, जो हमारे पोएट हैं Robert Browning, वो अपनी डेथ के बारे में भी देखते हैं कि उनकी डेथ जो है वो बहुत ही नियर है, कैसे कैसे उनको अपनी डेथ को फेस करना है, ये सारी की सारी चीजें दोस्तों हमें वीडियो में देखने के लिए मिलेंगी।
अगला की फैक्ट है दोस्तों, the poem Prospice was included in his 1864 poetry collection. देखिए जो Prospice पोएम है इसको Robert Browning के एक पोएट्री कलेक्शन के अंदर, जिसका नाम है दोस्तों ड्रामेटिस पर्सोना, उसके अंदर दोस्तों इंक्लूड किया गया था और ये 1864 में दोस्तों आया था। तो यदि आपसे एग्जाम में दोस्तों रिटर्न डेट पूछी जाए तो आपको बताना है दोस्तों 1861, अगर पब्लिश डेट पूछी जाए तो दोस्तों बताना है आपको 1864। ये बात आप बड़े ही ध्यान से समझ ले दोस्तों, क्योंकि आप लोग रिटर्न डेट में और पब्लिश डेट में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है। अगला की फैक्ट है दोस्तों, Prospice is a short poem of 28 lines. यदि आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि Prospice के अंदर कितनी लाइंस हैं तो आपको बताना है इसके अंदर दोस्तों 28 लाइंस हैं। एक चीज दोस्तों मैं आपको और बता देता हूं कि यदि आपसे Prospice की थीम पूछी जाए तो इसकी जो थीम है वो दोस्तों डेथ एंड लव है। ये जब हम टेक्स्ट को दोस्तों इस पोएम के पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये थे दोस्तों इसके सारे के सारे की फैक्ट। अब मैं आपको एक इमेज दिखाना चाहूंगा, ठीक है। ये देखिए इमेज है, इसमें एक आदमी माउंटेन की तरफ दोस्तों चढ़ता हुआ जा रहा है। मान लीजिए दोस्तों ये जो है ये आदमी Robert Browning है। इन्होंने अपनी लाइफ का सफर जो है वो खत्म कर लिया है। अब ये अपनी जिंदगी में जो अंतिम सफर है उसको तय करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। आपको इस इमेज को समझते हुए ही दोस्तों इस पोएम को समझना है ताकि ये पोएम जो है आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ जाए। बढ़ते हैं दोस्तों आगे, अब पढ़ेंगे हम इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को। देखिए यहाँ पर मैंने ये इमेज यहाँ पर थोड़ी छोटी करके लगा दी है और मैं आपको टाइम टू टाइम इस इमेज को रिलेट करता हुआ समझाऊंगा दोस्तों टेक्स्ट के साथ। तो इसका टेक्स्ट जो है दोस्तों ये आपके सामने है पहली चार लाइंस, ठीक है। और आपके सामने मैंने एक खास चीज और लेकर आया हूं दोस्तों इस वीडियो में, वो है डिफिकल्ट वर्ड, यानी कि इस पोएम के अंदर जो भी डिफिकल्ट वर्ड हैं वो आपको नीचे लिखे हुए मिल जाएंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो को। देखिए यहाँ पर ये Robert Browning हैं और ये अपनी लाइफ का जो सफर है उसको खत्म करने के बाद आगे बढ़ रहे हैं एक माउंटेन की तरफ। तो ये कहते हैं फियर डेथ, कि क्या मुझे मृत्यु से डरना चाहिए। To feel the fog in my throat, ये कहते हैं कि मेरे गले में, थ्रोट का मतलब क्या है दोस्तों गला, और फोग का मतलब है यहां पर दोस्तों सफोकेशन। वो कहते हैं कि मेरे गले में सफोकेशन, एक घुटन सी मुझे फील हो रही है। The mist in my face, mist का मतलब होता है दोस्तों धुंधला।
यानी कि जो Robert Browning हैं ये दोस्तों जिस जैसे जैसे इस पहाड़ पे ऊपर की तरफ चलते जा रहे हैं तो इन्हें धुंधला दिखने लगा है, मतलब इनकी आंखों के सामने क्या आने लगा है दोस्तों, अंधेरा आने लगा है। व्हेन द स्नो बिगिंस, यहां पर दोस्तों स्नो का मतलब है कोल्डनेस। जैसे जैसे ये आगे बढ़ते जा रहे हैं, इस माउंटेन को चढ़ते हुए जा रहे हैं, तो इन्हें इनका शरीर कैसा लगने लगा है, जैसे कि वो ठंडा पड़ता जा रहा हो। एंड द ब्लास्ट, और इनको जो है दोस्तों सांस लेने में भी तकलीफ हो रही है, इनको तेज तेज सांस खींच खींच कर लेना पड़ रहा है। और ये सारे के सारे सिम्टम्स दोस्तों किसके हैं, डेथ के हैं। ये सारे के सारे सिम्टम्स ऐसे लगते हैं जैसे मृत्यु से पहले एक इंसान महसूस करता है। ये सारे के सारे सिम्टम्स डेथ के हैं। इसलिए Robert Browning सोचते हैं I am nearing the place, यानी कि वो डेथ के जो है बिल्कुल करीब हैं। अब उनकी सफ़र जो है, उनकी यात्रा जो है वो ख़त्म होने वाली है, वो अपनी लाइफ को जी चुके हैं। तो यहाँ पर I am nearing the place का मतलब है कि वो अपनी डेथ के बहुत ज़्यादा करीब हैं। आई होप दोस्तों ये चार लाइनें आपको समझ में आई हैं। बढ़ते हैं आगे। The power of the night, the press of the storm, the post of the foe. यहाँ पर दोस्तों Robert Browning कहते हैं, देखिए यहाँ पर नाइट शब्द का इस्तेमाल हुआ है। नाइट शब्द का मतलब है दोस्तों डार्कनेस, यानी कि जो मृत्यु रूपी अंधेरा है वो उनके सामने इस माउंटेन पर चढ़ते सामने मृत्यु का रूपी जो अंधेरा है उनके सामने आता रहता है, उनकी आंखों के सामने धुंधलापन आता रहता है। The press of the storm, इसका मतलब है दोस्तों उनको सांस लेने में भी कठिनाई होती है। जिस तरह से एक इंसान मृत्यु के समय लंबी लंबी सांसें लेता है, भारी भारी सांसें लेता है, इसी तरह से दोस्तों जब आप किसी चढ़ाई पे चढ़ोगे तो डेफिनेटली आपका जो सांस है वो फूल जाएगा, तो आप भी इसी तरह की सांसें जो हैं वो लेने लगोगे। The post of the foe, यहाँ पर दोस्तों पोस्ट का मतलब है कि मैं उस पोस्ट पर, मैं उस जगह पर पहुंचने वाला हूं। फो का मतलब है एनिमी। एनिमी यहां पर कौन है दोस्तों, डेथ एनिमी है। यहां पर रॉबर्ट कहते हैं कि मैं ऐसा लगता है कि अपने दुश्मन यानी कि एनिमी जो है कौन है, डेथ है, उसके पास पहुंचने वाला हूं। जो इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन होता है वो कौन होता है, डेथ होता है। तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं कि मैं चढ़ाई के दौरान उस जगह पर पहुंचने वाला हूं जहां पर मेरा एनिमी मुझे मिलेगा। वेयर ही स्टैंड्स, देखिए यहां पर दोस्तों ही शब्द का इस्तेमाल हुआ है, आप इसे ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि ही जो इस्तेमाल हुआ है दोस्तों डेथ के लिए हुआ है, और यहां पर एक फिगर ऑफ स्पीच का इस्तेमाल हुआ है दोस्तों पर्सोनिफिकेशन का।
यहाँ पर डेथ को ऐसा दिखाया गया है जैसे कि वो कोई इंसान हो। वेयर ही स्टैंड्स मतलब मैं वहां पहुंच गया हूं जहां पर डेथ खड़ी है। The arch fear in a visible form. देखिए दोस्तों, वैसे तो हम डेथ को नहीं देख सकते हैं, लेकिन जिस तरह से Robert Browning इस पहाड़ पर आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं तो कैसा लग रहा है Robert Browning को कि इनका जो मुख्य दुश्मन है, जो डेथ है, उसको वो देख सकते हैं, वो सामने ही खड़ा हुआ है। ठीक है, मतलब इस पहाड़ पर चढ़ते समय उनको जो डिफिकल्टी आ रही है, सांस लेने में दिक्कत होना, है ना, उनका आ, हवा, उन्हें ऑक्सीजन कम मिलना, उनका शरीर ठंडा पड़ना, ये सारे के सारे क्या है, उनको डेथ जो है एक तरह से दिख दिख रही है। Yet the strong man must go, लेकिन जो एक साहसी इंसान होता है उसे अपनी यात्रा को नहीं रोकना चाहिए, उसे आगे बढ़ते रहना चाहिए। I hope दोस्तों आप लोगों को यहां तक ये समझ में आया है। बढ़ते हैं आगे। For the journey is done and the summit attain and the barriers fall. यहां पर दोस्तों Robert Browning कहते हैं कि उन्होंने अपनी लाइफ में जो उनकी लाइफ है, मतलब लाइफ की जो यात्रा है, उसे ऑलमोस्ट जो है खत्म कर लिया है। अब उन्हें कहाँ पहुंचना है? समिट पर पहुंचना है, मतलब पीक पर दोस्तों उन्हें पहुंचना है। जो उनकी लाइफ है वो जी चुके हैं, अब उन्हें अपनी जिंदगी के अंतिम पल जो हैं वो बिताने हैं। इसका मतलब दोस्तों ये है अंतिम पल यानी कि हाई पॉइंट को उसको दोस्तों उनको गेट करना है, प्राप्त करना है। एंड द बैरियर्स फॉल, और उन्होंने सारे के सारे सांसारिक बाधाएं जो हैं, सांसारिक रिश्ते जो हैं, वो सब तोड़ दिए हैं। अब वो उससे मुक्त हो चुके हैं, अब उन्हें अपनी लाइफ के अंतिम पलों को जीना है। Though a battle to fight ere the guerdon be gained the reward of it all. यहां पर दोस्तों Robert Browning कहते हैं कि उन्हें एक अभी युद्ध और लड़ना है। किससे पहले? इर का मतलब दोस्तों पहले है, बिफोर है, ठीक है। द गर्डन मतलब रिवार्ड टू बी गेन। और क्या है दोस्तों लास्ट रिवार्ड जो एक इंसान जो है प्राप्त करता है, वो लास्ट रिवार्ड क्या है दोस्तों? वो है मृत्यु। मृत्यु जो है एक रिवार्ड के रूप में आएगी, लेकिन उससे पहले जो Robert Browning है वो एक युद्ध दोस्तों लड़ना चाहते हैं, एक बैटल लड़ना चाहते हैं। वो कैसा रिवार्ड होगा, कैसा बैटल होगा? The reward of it all. और उनके जीवन में दोस्तों जितने भी संघर्ष आज तक उन्होंने किए हैं, ये रिवार्ड जो होगा ना अंतिम बैटल के बाद जो उन्हें मिलेगा, वो रिवार्ड उन सारे संघर्ष के पुरस्कारों से भी बड़ा होगा। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण और सबसे ज़्यादा अच्छा जो रिवार्ड होगा वो यही होगा जो मुझे मिलेगा। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों आगे।
I was ever a fighter, so one fight more, the best and the last. यहाँ पर दोस्तों Robert Browning कहते हैं कि मैं हमेशा से एक योद्धा रहा हूँ। योद्धा किस तरह का योद्धा ये रहे हैं दोस्तों कि इन्होंने जितनी भी प्रॉब्लम इनकी लाइफ में आई हैं, जितने भी स्ट्रगल इन्होंने अपनी लाइफ में किए हैं, उनसे ये कभी डरे नहीं हैं। सारे स्ट्रगल्स को, सारी प्रॉब्लम्स को इन्होंने निडर होकर ही झेला है। तो ये अपने आप को कह रहे हैं कि I was ever a fighter, मैं हमेशा से ही एक योद्धा रहा हूं, सो वन फाइट मोर, इसीलिए दोस्तों मैं एक फाइट और लड़ना चाहता हूं। Robert Browning कहते हैं कि वो एक फाइट और लड़ना चाहते हैं और ये फाइट जो लड़ेंगे the best and the last, और ये फाइट जो है उनके जीवन की क्या होगी, अंतिम फाइट होगी और सबसे अच्छी फाइट होगी। I would hate, मुझे घृणा है, मैं नफरत करूंगा, that death bandage my eyes and forbore and bade me creep past. यहां पर दोस्तों Robert Browning कहते हैं कि मैं हेट करूंगा, मैं नफरत करूंगा यदि मेरी आंखों पर जो डेथ है, मेरी आंखों पर वो पट्टी बांध दे। अब ये आंखों पर पट्टी बांधने से क्या मतलब है दोस्तों? इसका मतलब है दोस्तों कि डेथ से पहले जितने दुख आते हैं, यदि डेथ मुझे वो सारे दुख नहीं देगी तो मुझे क्या लगेगा, बुरा लगेगा, और मैं नहीं चाहता डेथ से कि वो मुझ पर फोरबोर करे। फोरबोर का यहाँ पर मतलब है दोस्तों मुझ पर दया दिखाए। And bade me creep past, और मुझे बिना किसी दर्द दिए, मुझे बिना किसी संघर्ष के वो यहाँ से ले जाए। मैं ऐसा नहीं चाहता। मैं मरने से पहले डेथ के साथ एक फाइट करना चाहता हूं। मतलब सारे के सारे दुख जो डेथ देती है इंसान को, वो सारे के सारे दुख जो है Robert Browning देखना चाहते हैं और वो शांति से नहीं मरना चाहते। वो नहीं चाहते कि डेथ उनके ऊपर दया दिखाए। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। No, let me taste the whole of it, fare like my peers, the heroes of old. देखिए यहाँ पर दोस्तों Robert Browning ने एक शब्द का इस्तेमाल किया है दोस्तों जो है टेस्ट। इसका मतलब है दोस्तों सफर करना। Robert Browning कहते हैं कि मरने से पहले जितने भी दुख होते हैं मैं उन्हें सफ़र करना चाहता हूं, मैं उन्हें टेस्ट करना चाहता हूं कि जो इंसान दुख से मरता है, मरने से पहले जो दुखों को वो फेस करता है, मैं वो सारे के सारे दुख फेस करना चाहता हूं, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ का बहुत सारा पार्ट, मतलब एक लंबा समय मैंने कभी भी दुखों को नहीं देखा है, तो मरते समय तो एटलीस्ट मैं उन सारे दुखों को टेस्ट कर पाऊं। Fare like my peers the heroes of old, जिस तरह से मेरी तरह, यहाँ पर दोस्तों पियर्स का मतलब है पोएट्स, जिस तरह से मेरे जैसे और भी हीरोज ऑफ ओल्ड का मतलब है जो पुराने पोएट हैं जिन्होंने मृत्यु से पहले दुखों को देखा है। मैं उन पोएट्स की तरह, मैं उन राइटर्स की तरह, मैं भी अपनी लाइफ में क्या देखना चाहता हूँ, दुखों को देखना चाहता हूँ और उनसे लड़ना चाहता हूँ। मैं किसी भी चीज़ से बचना नहीं चाहता। बियर द ब्रंट, यहाँ पर बियर का मतलब है दोस्तों सहन करना और ब्रंट का मतलब है सारे के सारे ट्रोबल्स, परेशानियां जो भी कुछ होती हैं लाइफ में, उन सारी की सारी चीज़ों को मैं अच्छे से सहन करना चाहता हूं। मैं नहीं चाहता कि डेथ मेरे ऊपर कोई भी दया दिखाए। देखिए ये लाइन जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ये बहुत ही अच्छी लाइन है दोस्तों। In a minute pay glad life's arrears of pain darkness and cold. यहां पर दोस्तों Robert Browning कहते हैं कि मैंने अपनी लाइफ का जो मैक्सिमम पार्ट है, मतलब उन्होंने अपनी लाइफ में ज़्यादा स्ट्रगल नहीं किया है, उन्होंने अपनी लाइफ का जो मैक्सिमम पार्ट है वो खुशियों में गुजारा है। लेकिन अब बचे हुए समय में जो डेथ है, जो मेरा बचा हुआ समय है, जो डेथ पेन देती है, जो डार्कनेस देती है, जो कोल्ड देती है, मैं उसे महसूस करना चाहता हूँ। अगर डेथ ने ये सारी की सारी चीज़ें मुझे दी भी तो वो बहुत लंबे समय के लिए नहीं होंगी। इन ए मिनट यानी कि बहुत, यहाँ पर इसका मतलब है इन ए मिनट का बहुत छोटे समय के लिए होंगी, बहुत कम समय के लिए, लिए होंगी, क्योंकि अभी तक Robert Browning ने बहुत सारी लाइफ अपनी जी ली है। अब उनके पास बहुत कम समय बचा है जब वो डेथ के द्वारा दिए गए दर्द को महसूस कर सकते हैं, और वो समय इतना है जैसे कि मानो कोई एक मिनट हो। आई होप दोस्तों अभी तक आपको चीजें समझ में आई हैं। बढ़ते हैं आगे। For sudden the worst turns the best to the brave, the black minutes at end. यहां पर इन दो लाइनों में दोस्तों Robert Browning कहते हैं कि कोई एक ऐसा इंसान जो बुरे समय को या बुरी परिस्थितियों को निडर होकर सामना करता है तो वो सारी की सारी परिस्थितियां कैसी हो जाती हैं, अच्छी होने लगती हैं। जो परिस्थितियां आपके लिए वर्स्ट हैं वो कैसी होंगी, अच्छाई में बदलने लगेंगी, अच्छी आपके लिए होने लगेंगी, धीरे धीरे वर्स्ट से वो बेस्ट में बदल जाएंगी। और ऐसा किनके साथ होता है, सिर्फ ब्रेव लोगों के साथ होता है जो डेथ से नहीं डरते हैं। डेथ के द्वारा दिए गए जितने भी यातनाएं होती हैं, जितने भी दुख होते हैं, उन्हें वो अच्छे से फेस करते हैं। उनके साथ क्या होता है, जितने भी दुख होते हैं वो बदल जाते हैं खुशियों में। And the elements rage the fiend voices that rave. देखिए यहां पर दोस्तों Robert Browning कहते हैं कि जो लोगों के अंदर आपके लिए क्या होगा, गुस्सा होगा। रेज का मतलब है दोस्तों गुस्सा होना, और फाई एंड वॉइसेस का मतलब है जो आवाजें आपके खिलाफ जो हैं उठ रही होंगी, यदि आप हर चीज का निडरता से आ, सामना करोगे, मतलब बिना डरे सामना करोगे, तो वो क्या हो जाएंगी, सेल ड्विंडल, वो आपके खिलाफ जो आवाजें हैं वो दबने लगेंगी। धीरे धीरे क्या होंगी, सेल बैंड, आपके सामने झुकने लगेंगी। सेल चेंज, और जो परिस्थिति है वो बिल्कुल बदल जाएगी। पहले परिस्थिति ऐसी थी जो आपके खिलाफ होगी, लेकिन जब आप उसका डटकर सामना करने लगोगे तो वो परिस्थिति बिल्कुल चेंज हो जाएगी आपके सामने। Shall become first a peace out of pain, और जो परिस्थिति है, जो दुख का समय है, वो कैसा बन जाएगा दोस्तों, आपके लिए शांति का समय बन जाएगा, एक रिलीफ का समय बन जाएगा जब आप पेन के टाइम में भी होगे। लेकिन आपको उसके लिए क्या होना पड़ेगा दोस्तों, निडर होना पड़ेगा। आपको मृत्यु से डरना नहीं है, चाहे लोग आपको दर्द दें, दुख दें, या फिर मृत्यु आपको दुख दर्द दे, आपको निडर होकर ये सारी की सारी चीज़ें झेलनी है और उनका सामना करना है। जैसे ही आप निडर होकर ये सारी चीज़ें झेलोगे तो आपके लिए सारी चीज़ें क्या होने लगेंगी, आपके फेवर में आने लगेंगी, पॉजिटिव चीज़ें हो जाएंगी। देन ए लाइट, और जैसे ही दोस्तों आपकी डेथ हो जाएगी, आपके जीवन में क्या आएगा, एक लाइट आएगी, मतलब स्वर्गीय आनंद आएगा। एक ऐसा आनंद आपके जीवन में आएगा जो आपको बिल्कुल स्वर्ग की तरह फील कराएगा, जैसा आनंद स्वर्ग में मिलता है। देन माय ब्रीस्ट, यहाँ पर दोस्तों ब्रीस्ट का मतलब है Robert Browning की जो वाइफ है, जो मर चुकी हैं, वो जाकर मिलेंगे अपनी वाइफ से। मरने के बाद हेवन में वो किससे मिलेंगे, अपनी वाइफ से मिलेंगे। और वहां पर वो कहेंगे, O thou soul of my soul, ओ तुम्हारी जो आत्मा है ना, अब मेरी आत्मा हो चुकी है। ये दोनों जो हैं आत्मा के रूप में जाके आसमान में भी दोस्तों, स्वर्ग में भी ये मिल जाएंगे। I shall clasp thee again, और एक बार फिर से मैं अपनी वाइफ को, क्लैप्स का मतलब है दोस्तों एम्बरेस करना, यानी कि गले लगाना। मैं एक बार फिर से अपनी वाइफ को क्या कर पाऊंगा, गले लगा पाऊंगा। And with God be the rest, और सारी की सारी चीजें जो होंगी ये भगवान संभालेगा। कोई भी किसी भी बात की मुझे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, भगवान उन सभी को हैंडल करेगा, मैं तो सिर्फ अपनी वाइफ को प्यार करूंगा। तो इसीलिए दोस्तों पहले तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिला होगा इसकी थीम जो है दोस्तों डेथ, डेथ के बारे में देखने के लिए मिला होगा, और बाद में आकर Robert Browning जो बात करते हैं वो लव के बारे में करते हैं। इसीलिए दोस्तों ये दोनों ही इसकी थीम है। आई होप दोस्तों ये पोएम आपको अच्छे से समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।